बीब्रुगड एक्स्प्रेस गॉंडा गोरखपुर रेलवे लाइन के बीच दोड रही थी तभी अचानक चार से पांच डब्बे ट्रेम की पटरी से नीची उतर गए मौके पर अफरा तफरी मच गई लोगों की चीखे चिलाने की अवाज याने लगी जहां हादसा हुआ उससे कुछ ही दूर ट्राक पर काम चल रहा था वहाँ से गुजरने वाली ट्रेनों को कॉशन दिया गया बीब्रुगड एक्सप्रेस भी वहाँ से 634 किलोमीटर पर कॉशन लेकर निकली थी और रफतार पकड़ते ही पटरी से उतर गई ट्रेन हादसे की बड़ी वज़ा क्या हो सकती है आईए आपको ये बता देते हैं रेलवे बोर्ड के एक्स मेंबर प्रदीप कुमार कहते हैं कि कभी कबार इंजन पर लगी मोटर नीचे गिरने से दुरघटनाए हो सकती है जिससे ट्रेन की पटरी से उतरने की आशंका रहती है हाला कि ऐसे मामले सामान्य तौर पर नहीं देखे जाते ही बीबरुगर्ड एक्स्प्रेस के मामले में लोको पाइलेट ने धमा के जैसी आवास सुनी थी हाला कि स्थानिय पुलिस ने जब शुरुआती जाच की तो आसपास कोई भी विस्वोटक जैसी चीज नहीं मिली इसलिए मोटर गिरने की आशंका से भी इनकार नहीं किया जा सकता एक्सपर्ट मानते हैं कि जहां पर हादसा हुआ है वहाँ पर ट्राक के आसपास पानी भरा है कई बार पानी भरने की वज़े से किसी पॉइंट पर ट्राक कमजोर हो सकता है रेलवे मैनुवल के अनुसार जब कहीं 20-30 किलोमीटर पर ट्राक पर पानी भरा मिले तो एक रेलवे करमी पाइलिटिंग करते हुए ट्रेन के आगे चलता है और ट्राक सेफ होने के बाद ही ट्रेन वहाँ से निकलती है फिलहाल पूरा मामला तो सामने नहीं आ पाया है रेलवे ने CRH जाच के आदेश तिये है बता देए ये हादसा मोती कंज और जिलाही रेलवे स्टेशन के बीच हुआ ट्रेन अक्सिडेंट में तीन लोगों की मौत और तीस लोगों की घायल होने की खबर सामने आई है मृतकों के परिजनों को 10 लाक रुपे और गंभीर रूप से घायल यात्रियों को 5 लाक रुपे और मामूली रूप से घायलों को 50 हजार रुपे की राशी देने का एलान हुआ है मौके पर पहुँचकर सांसत कीर्ती वर्धन सिंग ने क्या कहा आईए आपको सुनाते हैं वो आईगी और यहां से यह जो याती आगे जा रहे थे गोरखपूर जा रहे थे जो आगे अपने जगा पर जा रहे थे उनको यह ट्रेन यहां पर लोड करके उनको अपने अपनी जगा पहुँचाए जाएगा इस बीच रेल्वे ने कई हेल्प लाइन नंबर भी जारी किये आईए एक नजर इस पर डालते हैं डीपरुगा ट्रेन हाथसे की बीच इस लाइन पर चलने वाली कई ट्रेनों के रूट बदले गए हैं कटिहार अमरित्सर एक्सप्रेस का रास्ता बदल कर मनकापूर अयोध्या बारा बंकी के रास्ते रवाना किया गया साथी गुहाटी शुरी माता वैश्नुदेवी कट्रा एक्सप्रेस को भी मनकापूर अयोध्या और बारा बंकी के रास्ते चलाया जा रहा है